अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मूंग दाल के halva ki recipe. ये बहुत ही टेस्टी और दानेदार बनकर तैयार हुए हैं और ये कम सामान में और इजीली बनकर तैयार भी हो जाते हैं। तो देरी ना करते हुए चलिए हम देख लेते हैं फटाफट से हमने कैसे बनाया है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कप मूंग दाल। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके इसका पानी सुखा लिया है। दाल को मैंने भीगने के लिए नहीं रखा था, बस इसको धुलकर इसका पानी सुखा लिया था। फ्राई पैन को गर्म होने के लिए मैंने गैस पर रख दिया था। अब दाल को हम अच्छे से भून लेंगे। हम दाल को तब तक भूनेंगे जब तक कि हमारे दाल गोल्डन कलर के नहीं हो जाते हैं। दाल को हम बराबर चलाते रहेंगे जब तक कि हमारे दाल भून नहीं जाते हैं। बस दाल को भूनते हुए दो से तीन मिनट लगेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे दाल का कलर चेंज होने लगा है। तो बस इसी तरह से हम दाल को एक मिनट तक और भूनेंगे। तो ये देखें दाल हमारे भून चुके हैं और इसमें से अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। तो बस मैं अपने गैस के फ्लेम को बंद कर देती हूँ और इसको ठंडा होने के लिए भी निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो दाल हमारे ठंडे हो चुके हैं, अब ये बिल्कुल भी गर्म नहीं है। अब दाल को हम मिक्सी जार में दरदरा पीस लेंगे। दाल को हम थोड़ा-थोड़ा ही पीसेंगे क्योंकि हमारे जार छोटे हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने दाल को दरदरा पीस लिया है। इसी तरह से बाकी के बचे हुए दाल भी हम पीस लेंगे। तो सारे दाल मैंने इस तरह से पीस लिए हैं। halva बनाने के लिए अब चलते हैं अपने गैस पर। गैस का फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है। फ्राई पैन में हम ऐड करेंगे तीन से चार टेबल स्पून घी। तो चार टेबल स्पून घी मैंने ऐड कर दिया है, बाकी के हम बाद में ऐड करेंगे। अब इन घी को हम मेल्ट होने देंगे। घी हमारा मेल्ट हो चुका था तो मैंने ऐड कर दिया है एक से दो टेबल स्पून सूजी। सूजी को हम आधा मिनट तक भूनेंगे। सूजी ऐड करने से हमारे हलवे दानेदार बनेंगे। और अगर आपके पास सूजी नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। आप बिना सूजी के halva बना सकते हैं। तो अभी हमारे सूजी को भूनते हुए तीस सेकंड तक हो चुके हैं। अब इसमें जाएगा हमारा पिसा हुआ दाल। अब दाल को हम एक से दो मिनट तक ऐसे भूनेंगे। दाल को मैंने पहले से ड्राई रोस्ट किया हुआ था, इसीलिए हम एक से दो मिनट तक ही दाल को भूनेंगे। घी अभी कम लग रहे थे तो मैंने एक से दो टेबल स्पून घी और ऐड कर दिया है। अब घी में दाल को हम एक से दो मिनट तक भूनेंगे। तो इस तरह से हम भून लेंगे दाल को एक से दो मिनट तक। तो दाल को मैंने दो मिनट तक भून लिया है। अब दाल में हम ऐड करेंगे एक गिलास के लगभग पानी। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि दाल और पानी हमारे अच्छे से घुल मिल जाएं। पानी को ड्राई होते ही ये बस आधा मिनट ही लगेगा, ये बहुत जल्दी से ड्राई हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने फटाफट से ये हमारे पानी सूख गए हैं। तो सारे पानी हमारे ड्राई हो चुके हैं। अब इसी स्टेज पर हम ऐड करेंगे आधा लीटर के लगभग दूध।
तो दूध मैंने ऐड कर दिया है, इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और जैसे जैसे ये पकते जाएंगे वैसे इसका लम्स भी ख़त्म होते जाएगा। ये जो लम्स दिख रहे हैं ये चम्मच से बड़े आसानी से ख़त्म हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं सारे लम्स भी ख़त्म हो चुके हैं। इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। तो इसे चलाते हुए 10 से 20 सेकेंड तक हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक प्याली शुगर, चीनी। मीठा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब चीनी को भी हम कर लेते हैं मिक्स। तो चीनी भी हमारे अच्छे से मेल्ट हो चुके हैं। अब इसे थिक होने तक पकाएंगे। इस स्टेज पर हम थोड़े से कटे हुए काजू बादाम ऐड करेंगे। इसे गाढ़ा होते हुए कम से कम 4 से 5 मिनट तक लगेंगे। तो आप देख सकते हैं थिक होना शुरू हो चुके हैं। अब हलवे को तैयार होते हुए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। थोड़े से घी हम और ऐड कर देते हैं। घी हमारा टोटल कम से कम 1 कप के लगभग लगा है इस हलवे में। आप चाहें तो और भी घी ऐड कर सकते हैं। इस हलवे में घी कुछ ज़्यादा ही जाता है, तो आप घी और ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं टेस्ट बढ़ाने के लिए। थोड़े से काजू बादाम मैंने और ऐड कर दिया है। अगर आप काजू बादाम ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो इसकी भी कर सकते हैं। तो हलवे को पकाते हुए 5 मिनट तक हो चुका है। हलवे हमारे फ्राई पैन छोड़ने लगे हैं। तो अब ये हमारे हलवे तैयार हो चुके हैं और मैंने गैस का फ्लेम भी बंद कर दिया है। अब इसको हम डिश आउट भी कर लेते हैं। हलवे को मैंने डिश आउट भी कर लिया है। हलवे को हम थोड़े से काजू से गार्निश कर देते हैं। तो काजुओं से मैंने गार्निशिंग भी कर दी है। अब ये हमारे मूंग के दाल के हलवे तैयार हैं। हमारे ये हलवे बहुत ही मज़े के बने हैं। तो देखें फ्रेंड्स कितने हमारे ये हलवे दानेदार बनकर तैयार हुए हैं और टेस्टी भी बहुत हैं। तो एक बार बनाकर देखिएगा हमारे तरीके से। और यह हमारे हलवे की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।